लिज़े सुनिए मुंशी प्रेम चंद के लिखे कथा संग रहे मान सरोवर्दों की कहानी पैदी मेरी यनि समीर गोस्वामी की आवाज में 14 साल की निरंतर मानसिक वेदना और शारेरे की यातना भोगने के बाद आईवन उखो टस्क जेल से निकला पर उस पक्षी की भाती नहीं जो शिकारी की पिंजरे से पंक हीन होकर निकला हो बलकि उस सिंग की भाती जिसे कटगरे की दीवारों ने और भी भैंग करता था और भ पलिष्ठ शरीर, सुडॉल, अंग प्रत्यंग और लहराती हुई अभिलाशाओं को जुलस डाला था और आज उसके अस्तित्तों का एक-एक अणू, एक-एक चिंगारी बना हुआ था शुधित, चंचल और विद्रोह में जेलर ने उसे तौला, प्रवेश के समय दो मन तीस सेर था, आज केवल एक मन पाँच सेर जेलर ने सहन भूती दिखा कर कहा, तुम बहुत दुरबल हो गए हो आईवन, अगर जराभी को पत्त हुआ, तुम बुरा होगा आईवन ने अपने हड़ियों के धाचे को विजय भाव से देखा और अपने अंदर एक अगनी मैप्रवा का अनभव करता हुआ बुला, कौन कहता है कि मैं दुरबल हो गया हूँ, तुम खुद देख रहे होगे, दिल की आग जब तक नहीं बुझेगी, आईवन नहीं मरे समझते थे, कुछ लिखा पढ़ी हो जाने के बाद उसके कपड़े और पुस्तके मंगवाई गई, पर वे सारे सूट अब उसे उतारे हुए से लगते थे, कोटों की जेबों में कई नोट निकले, कई नगद, रूबल, उसने सब कुछ वहीं जेल के वार्डरों और निमन क कर्मचारियों को दे दिया, मान उसे कोई राज़ मिल गया हो, जेलर ने कहा, ये नहीं हो सकता आइवन, तुम सरकारी आद्मियों को रिशवत नहीं दे सकते, आइवन सादु भाव से हसा, ये रिशवत नहीं है मिस्टर जेलर, इने रिशवत दे कर अब मुझे इन से क्या अब या परसन्न होकर मेरा क्या बिगाड लेंगे और परसन्न होकर मुझे क्या देंगे ये उन किरपाओं का धन्नवाद है जिनके बिना 14 साल तो क्या मेरा यहां 14 घंटे रहना सह हो जाता जब वो जेल के फाटक से निकला तो जेलर और सारे अन करमचारी उसके पीछे उसे मो भीक था, उधार और साहिरदय था, दिल के आईने की भाती निर्मल, शील का पुतला, दुर्मलों की रक्षा के लिए जान पर खेलने वाला, जिसकी हिम्मत संकट के सामने नंगी तलवार हो जाती थी, उसके साथ हैलन नाम की एक युवती पढ़ती थी, जिस पर विद्याल प्रशित हो गई, ये कहना कठिन है, दोनों में लेश मात्र भी सामजजसन न था, आईवन सेर और शराप का प्रेमी था, हैलन कविता एवं संगीत और नरत पर जान देती थी, आईवन की निगाह में रुपए किवल इसलिए थे कि दोनों हाथों से उड़ाये जाएं, हैलन अत्यंत करपन, आईवन को लेक्चर हॉल कारागार सा लगता था, हैलन इस सागर की मचली थी, पर कदाचित वो भी भिन्नता ही उसमें स्वाभावी काकरशन बन गई, जिसने अंत में विकल प्रेम का रूप लिया, आईवन ने उससे विवाह का प्रस्ताव किया और उसने स संग्राम ने उन्हें अपनी और खींच लिया, हैलन पहले से ही राश्टरवादियों की और जुकी हुई थी, आईवन भी उसी रंग में रंग उठा, खानदान का रईस था, उसके लिए प्रजा पक्ष लेना एक महान तपस्या थी, इसलिए जब कभी वो इस संग्राम में गवर्नर न्युक्त होकर आया, बड़ा ही कटर राश्टरवादियों का जानी दुश्मन, दिन में दो चार विद्रोहियों को जब तक जेल लम भेच लेता, उसे चैन ना आता, आते ही आते उसने कई संपादकों पर राजद्रोह का अभियोग चला कर उन्हें साइबेरिया भिजवा दिया, क्रशकों की सभाएं तोड़ दी, नगर की म्यूनिस्पिलिटी तोड़ दी और जब जन्ता ने अपना रोश पर कट करने के लिए जलसे किये, तो पुलिस से भीड पर गोलियां चलवाईं, जिससे कई बेगुनाहों की जाने गई, मार्शल लाँ जारी कर सारे नगर में हाहा कार मच गया, लोग मारे डर के घरों से ना निकलते थे, क्योंकि पुलिस हर एक की तलाशी लेती थी और उसे पीटती थी, हैलन ने कठोर मुद्रा से कहा, ये अंधेर तो अब नहीं देखा जाता आईवन, इसका कुछ उपाए होना चाहिए, आईवन न हम सब कुछ कर सकते हैं, मैं इन्ही हाथों से उसका अंत कर दूँगी, आईवन ने विस्माई से उसकी होर देखा, तुम समझती हो, उसे पतल करना आसान है, वो कभी खुली गाड़ी में नहीं निकलता, उसके आगे पीछे सशस्त्र सवारों का एक दल हमेशा रहता है, रे प्याले मेज पर रखकर उसने प्याला मुह से लगाया और धीरे धीरे पीने लगी, किसी विचार में तनमय हो रही थी, सहसा उसने प्याला मेज पर रख दिया और बड़ी बड़ी आँखों में तेज भर कर बोली, ये सब कुछ होते हुए भी मैं उसे पतल कर सकती हूँ, आदमे एक बार अपनी जान पर खेल कर सब कुछ कर सकता है, जानते हूँ मैं क्या करूंगी, मैं उससे राहो रस्म पैदा करूंगी, उसका विश्वास प्राप्त करूंगी, उसे इस भरांती में डालूंगी कि मुझे उससे प्रेम है, मनुश्य कितना ही हिर्दय हीन हो, उ और कुछ नहीं, किसी मायावनी के प्रेम में असफल होकर उसके हिर्दय का रस्त रोत सूख गया है, वहां रस्का संचार करना होगा और किसी युवती का एक मधुर शब्द, एक सरल मुसकान भी जादू का काम करेगी, ऐसों को तो वो चुटकियों में अपने पैरों पर ग बतलाओ मैं रूपवती हूँ या नहीं, उसने तिर्ची आँखों से आईवन को देखा, आईवन इस भाव विलास पर मुगद होकर बोला, तुम ये मुझसे पूछती हो हेलन, मैं तो तुम्हें संसार की, हेलन ने उसकी बात काट कर कहा, अगर तुम ऐसा समझते हो तो तुम कुरूपा नहीं हो, क्या तुम समझते हो, मैं तुम्हें संसार का सबसे रूप वानी उबक समझती हूँ, कभी नहीं, मैं ऐसे एक नहीं सो नाम गिना सकती हूँ, जो चेहरे महरे में तुम से कहीं बढ़कर है, मगर तुम में कोई ऐसी वस्तु है, जो तुम ही मैं है और वो मुझे और कहीं नजर नहीं आती तुम मेरा कारिक्रम सुनो एक महीने तो मुझे उससे मेल करते लगेगा फिर वो मेरे साथ सेर करने निकलेगा और तब एक दिन हम और वो दौनों रात को पार्क में जाएंगे और ताला आपके किनारे बेंच पर बैठेंगे तुम उसी वक्त रिवालवर लिये आ जाओगे और वहीं प्रत्वी उसके बोज से हलकी हो जाएगी जैसा हम पहले कह चुके हैं आईवन एक रईस का लड़का था और करांती मैं राजनीती से उसका हारदिक प्रेम न था हेलन के प्रभाव से कुछ मानसिक सहान भूती अवश्य पैदा हो गई थी और मानसिक सहान भूती प्राणी को संकट में नहीं डालती उसने प्रकट रूप से तो कोई आपत्ती नहीं की लेकिन कुछ संदिक द्रभाव से बोला ये तो सुचो हेलन इस तरह की हत्या क्या मानुश्य किरती है हेलन ने तीखे पन से कहा जो दूसरों के साथ मानुश्य व्यवार नहीं करता उसके साथ हम क्यों मानुश्य व्यवार करें क्या ये सूर की भाती प्रकट नहीं है कि आज सैक्ड़ों परिवार इस राकशस के हाथों तबाह हो रहे हैं। कौन जानता है इसके हाथ कितने बेगुनाहों के खून से रंगे हुए हैं। ऐसे व्यक्ति के साथ किसी तरह की रियायत करना असंगत है। तुम ना जाने क्यों इतने ठंडे हो। मैं तो उसके दुष्ट आचरन को देखती हूँ तो मेरा रक्त खौलने लगता है। मैं सच कहती हूँ जिस वक्त उसकी सवारी निकलती है मेरी बोटी बोटी हिंसा के आवेक से कापने लगती है। अगर मेरे सामने कोई उसकी खाल भी खीच ले तो मुझे दया ना आए। अगर तुम में इसका साहस नहीं है तो कोई हरज नहीं। मैं खुद सब कुछ कर लूँगी। हाँ देख लेना, मैं कैसे उस कुट्टे को जहन्नम पहुँचाती हूँ। हैलन का मुखमंडल हिंसा के आवेक से लाल हो गया। आईवन ने लज्जित हुकर कहा, नहीं नहीं ये बात नहीं है हैलन। मेरा ये आशेना था कि मैं इस काम में तुम्हें सयोग न करूँगा। मुझे आज मालूम हुआ कि तुम्हारी आत्मदेश की दुरदर्शा से कितनी विकल है। लेकिन मैं फिर यही कहूंगा कि ये काम इतना आसान नहीं है और हमें बड़ी साउधानी से काम लेना पड़ेगा। हैलन ने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा तुम इसकी कुछ चिंता न करो आईवन संसार में मेरे लिए जो वस्तु सबसे प्यारी है उसे दाउपर रखते हुए क्या मैं साउधानी से काम न लूँगी लेकिन तुम से एक याचना करती हूँ अगर इस बीच मैं कोई ऐसा काम करूँ जो तुम्हें बुरा मालूम हो तो तुम मुझे शमा करोगे ना आईवन ने विसमाई भरी आँखों से हैलन के मुख की और देखा उसका आशे उसकी समझ में ना आया हैलन डरी आईवन कोई नई आपती तो नहीं खड़ी करना चाहता आश्वासन के लिए अपने प्रेम का अभिनय करने में मुझे वो सब कुछ करना पड़ेगा जिस पर एक मात्र तुम्हारा ही अधिकार है मैं डरती हूँ कहीं तुम मुझ पर संदेह न करने लगो आईवन ने उसे करपाश में लेकर कहा यह संभव है हैलन विश्वास प्रेम की पहली सीड़ी है अंति इम शब्द कहते कहते उसकी आँखे जुग गई इन शब्दों में उदारता का जो आदर्श था वो उस पर पूरा उत्रेगा या नहीं वो यही सोचने लगा इसके तीन दिन पीछी नाटक का सूत्र पात हुआ हैलन अपने उपर पुलिस के निराधार संदेह की फरयाद ल ली और उसे विश्वास दिलाया कि पुलिस के अधिकारी उससे केवल इसलिया संतुष्ट हैं कि वो उनके कलुशित प्रस्ताओं को ठुकरा रही है यह सत्त है कि विद्याले में उसकी संगती कुछ अग्र यह वकों से हो गई थी पर विद्याले से निकलने के बाद उसका उन से कोई संबंध नहीं है रोम नाफ जितना चतुर था उससे कहीं चतुर अपने को समझता था अपने दस साल के अधिकारी जीवन में उसे किसी ऐसी रमडी से साबिका ना पड़ा था जिसने उसकी उपर इतना विश्वास करके अपने को उसकी दया पर छोड़ दिया हो बहुत सिर मारने पर भी ग्यात नहो सकी थी पर इन बातों में मिथ्या का कितना मिश्रण है वो ना भाब सका इस आध घंटे में एक युवती ने एक अनभवी अफसर को अपने रूप की मदरा से उनमत कर दिया था जब हैलन चलने लगी तो रोम नाफ ने कुरसी से खड़ बात देती हूं कलाब तीसरे पहर यहीं चाहे पिये रब्त जब्त बढ़ने लगा हैलन आकर रोज की बात आईवन से कह सुनाती रोम नाफ वास्तों में जितना बदनाम है उतना बुरा नहीं नहीं वो बड़ा रसिक संगीत और कला का प्रेमी और शील तथा विना की बूर आईवन और हेलन दिन भर बैठे बैठे इसी प्रश्न पर विचार करते रहे आईवन का मन आज बहुत चंचल हो रहा था कभी अकारण ही हसने लगता कभी अनाया सीरो पड़ता शंका प्रतीक्षा और किसी अग्या चिंता ने उसके मनुसागर को इतना शांत कर दिया था कि उसमें भावों की नौकाए डगमगा रही थी ना मारग का पता था ना दिश्या का हैलन भी आज बहुत चिंतित और गंभीर थी आज के लिए उसने पहले ही से सजीलिवस्त्र बनवा रखे थे रूप को अलंकरत करने के ना जाने किन किन विधानों का प्रियोग कर रही थी पर इसमें किसी योद्धा का उत्साह नहीं कायर का कमपन था। सैसा आईवन ने आखों में आसु भर कर कहा। तुम आज इतनी मायावनी हो गई हो हैलन कि मुझे ना जाने क्यों तुमसे भै हो रहा है। हैलन मुसकाई उस मुसकान में करुना भरी हुई थी। मनुष्य को क कभी कभी कितने ही अप्रिय कर्तवयों का पालन करना पड़ता है आईवन। आज मैं सुधा से विश का काम लेने जा रही। अलंकार का ऐसा दुरुपयोग तुमने कहीं और देखा है। आईवन उड़े हुए मन से बोला। इसी को राश्ट्र जीवन कहते हैं। ये राश् आईवन ने गर्म होकर कहा अत्याचारियों को संसार में फलें फूलें दिया जाए जिससे एक दिन इनके कांटों के मारे प्रत्वी पर कहीं पाउं रखने की जगए न रहे। एलन ने कोई जवाब न दिया। पर उसके मन में जो अवसाद उत्पन हो गया था वो उसके मु देने का उसमें साहस न था दौनों गले मिलकर विदा हुए कौन जाने ये अंतिम दर्शन हो। दौनों के दिल भारी थे और आँखे सजन। आईवन ने उत्साह के साथ कहा मैं ठीक समय पर आ जाऊंगा। हैलन ने कोई जवाब न दिया। आईवन ने फिर सन रोध कहा मौत मेरी आँखों के सामने खड़ी हो गई। वो वेक के साथ चला गया। संध्या हो गई थी और दो घंटे के बाद ही उस कठिन परिक्षा का समय आ जाएगा जिससे उसके प्राण काप रहे थे। वो कहीं एकांत में बैठकर सोचना चाहता था। आज उसे ग्यात हो रहा पार्क के एक कुझ में बैंच पर बैठे हुए थे। तेज बरफीली हवा चल रही थी। चांद किसी शीर आशा की भाती बादलों में चिपा हुआ था। हैलन ने इधर उधर सशंक नेत्रों से देख कर कहा अब तो देर हो गई यहां से चलना चाहिए। रोम नाफ ने बै है तो सत्त से अधिक उज्जल। हैलन बेचैन होकर उठी और रोम नाफ का हाथ पकड़ कर बोली। मेरा जी आज कुछ चंचल हो रहा है। सिर में चक्कर सा आ रहा है। चलो मुझे मेरे घर पहुचा दो। रोम नाफ ने उसका हाथ पकड़ कर अपनी भकल में बैठाते हु रात तो काली बलासी मालूम होती है। जितनी ही देर उसे दूर रख सकूँ उतना ही अच्छा। मैं तो समझता हूँ उस दिन तो मेरे सौभाग की देवी बनकर आई थी हैलन। नहीं तो अब तक मैंने ना जाने क्या क्या अत्याचार किये होते। उस उदार नीती ने वात रिणी हूँ हैलन। केवल तुम्हारा। पर खेद यही है कि हमारी सरकार दवा करना नहीं जानती है। केवल मारना जानती है। जार के मंत्रियों में अभी से मेरे विशे में संदेह होने लगा है। और मुझे यहां से हटाने के प्रस्ता हो रहा है। सैसर टॉर्च का चका चौध पैदा करने वाला प्रकाश बिजली की भांती चमक उठा और रिवालवर छूटने के आवाज आई। उसी वक्त रोम नाफ ने उचल कर आईवन को पकड़ लिया और चिलाया। पकड़ो पकड़ो खून हैलन तुम इहां से भागो। पार्क में कई संत्री थे चारो मिलाकर संदे के स्वर में कहा ये आईवन तो वही वक्त है जो तुम्हारे साथ विद्याले में था। हैलन ने शुब्ध होकर कहा हाँ है लेकिन मुझे इसका जरा भी अनमान ना था कि वो करांती कारी हो गया है। गोली मेरे सिर पर से सन्न सन्न करती हुई निकल गई। या मर ही जाता तो क्या मेरी जगह कोई मुझे से भी जादा कठोर मनुशना आ जाता। लेकिन मुझे जरा भी क्रोध दुख या भै नहीं है हैलन। तुम बिलकुल चिंता ना करना। चलो मैं तुम्हे पहुँचा दू। रास्ते भर रोम नाफ इस आगात से बच जाने पर अ दुनिया अंधेरी हो गई है और वो उसकी अथा गहराई में धस्ता चला जा रहा है। चौदह साल के बाद आईवन रेल गाड़ी से उतर कर हैलन के पास जा रहा है। उसे घरवालों की सुध नहीं है। माता और पिता उसके वियोग में मरना सन्न हो रहे हैं। इसकी उसे परवाह नहीं है। वो अपने चौदह साल के पाले हुए हिंसा भाव से उनमत हेलन के पास जा रहा है। पर उसकी हिंसा में रक्त की प्यास नहीं है… केवल गहरी दाहक दुर्भावना है। इन चौदह सालों में उसने जो यातनाएं झेली हैं उनके दो-چार वाक्क्यों मे मानों सत्त निकाल कर विश के समान हैलन की धमनियों में भर कर उसे तड़पते हुए देख कर वो अपनी आखों को तरब्ट करना चाहता है और वो वाक क्या है हैलन तुमने मेरे साथ चुदगा की है वो शायत्रिया चरित्र के इतिहास में भी अदूत्ती है मैंने अपना सर्वस से तुम्हारे चरणों पर अर्पन कर दिया मैं केवल तुम्हारे शारों का गुलाम था तुमने ही मुझे रोम नाफ की हत्या के लिए प्रेरित किया और तुमने ही मेरे विर्ध साक्षी दे केवल अपने कुटिल काम लिपसा को पूरा करने के लिए मेरे विर्ध कोई दूसरा प्रमाड ना था रोम नाफ और उसकी साधी पुलिस भी जूटी शहादतों से मुझे परास्त ना कर सकती थी मगर तुमने केवल अपनी वासना को तरप्त करने के लिए केवल रोम नाफ की विशाक्त आलिंगन का आनंद उठाने के लिए मेरे साथ ही विश्वास घात किया पर आँखे खोल कर देखो कि वही आईवन जिसे तुमने पैर के नीचे कुछला था आज तुम्हारी उन सारी मकारियों का परदा खोलने के लिए तुम्हारे सामने खड़ा है तुमने राष्ट की सेवा का बीड़ा उठाया था तुम अपने को राष्ट की वेधी पर होम कर देना चाहती थी किन्तु कुछसित कामनाओं के पहले ही प्रलोभन में तुम अपने सारे बहुरूब को तिलांजली दे कर भोग लालसा की गुलामी करने पर उतर गई अधिकार और सम्रिध्धी के पहले ही टुकडे पर तुम दुम हिलाती हुई तूट पड़ी धिकार है तुमारे इस भोग लिपसा को तुमारे इस कुद्सित जीवन को संध्या काल था पश्चिम के शितिच पर दिन की चिता जलकर ठंडी हो रही थी और रोम नाफ के विशाल भवन में हैलिन के अर्थी को ले चलने की तैयारियां हो रही थी नगर के नीता जमा थे और रोम नाफ अपने शोक कमपित हाथों से अर्थी को पुश पहारों से सजा रहा था एवं उन्हें अपने आत्म जल से शीतल कर रहा था उसी वक्त आईवन उनमत तवेश में दुर्बल जुका हुआ सिर के बाल बढ़ाए कंकाल सा आकर खड़ा हो गया किसी ने उसकी और ध्यान न दिया समझे कोई भिक्षुक होगा जो ऐसे अफसरों पर दान के लोबह से आ जाया करते है जब नगर के बिशप ने अंतिम संसकार समाप्त किया और मर्यम की बेटिया नए जीवन के स्वागत पर गीत गा चुकी तो आईवन ने अर्थी के पास जाकर आवेश से कापते हुए स्वर में कहा ये वो दुष्टा है जिसे सारी दुनिया की पवितरात्माओं की शुब कामनाए भी नरक की आतना से नहीं बचा सकती वो इस योग थी कि उसकी लाश कई आदमियों ने दौड कर उसे पकड़ लिया और धक्के देते हुए फाटक की और ले चले उसी वक्त रोमनाफ ने आकर उसके कंधे पर हाथ रख दिया और उसे अलग ले जाकर पूछा दोस्त क्या तुम्हारा नाम क्लाडियस आइवनाफ है हाँ तुम वही हो मुझे तुम्हारी सूरत याद आ गए मुझे सब कुछ मालूम है रत्ती रत्ती मालूम है हैलन ने मुझसे कोई बात नहीं छिपाई अब वो इस संसार में नहीं है मैं जूट बोलकर उसकी कोई सेवा नहीं कर सकता तुम उस पर कठोर शब्दों का प्रहार करो या कठोर आगातों का वो समान रूप से शान्त रहेगी लेकिन अंत समय तक वो तुम्हारी याद करती रहे उस प्रसंग की इसमरती उसे सदै और रूलाती रहती थी उसके जीवन की ये सबसे बड़ी कामना थी कि तुम्हारे सामने घुटने टेक कर शमा की आजना करे मरते मरते उसने ये वसीयत की कि जिस तरह भी हो सके उसकी ये विनय तुम तक पहुचाओं कि वो तुम्हारी अपराधनी है और तुम से शमा चाहती क्या तुम समझते हो जब वो तुम्हारे सामने आखों में आसु भरे आती तो तुम्हारा हिर्दा पत्थर होने पर भी न पिगल जाता क्या इस समय भी तुम्हें दीन याचना की प्रतिमासी खड़ी नहीं देखती चल कर उसका मुस्कुराता हुआ चेहरा देखो मोशियो आईवन तुम्हारा मन अब भी उसका चुम्बन लेने के लिए विकल हो जाएगा मुझे जरा भी इर्शा न होगी उस फूलों की सेच पर लेटी हुई वो ऐसी लग रही है मानु फूलों की रानी हो जीवन में उसकी एकी ही अभी लाशा पूर्ण रह गई आईवन वो तुम्हारी शमा है प्रेमी हिर्दे बड़ाओदार होता है आईवन वो शमा और दया का सागर होता है इर्शा और दंभ के गंदे नाले उसमें मिलकर उतने ही विशाल और पवित्र हो जाते है जिसे एक बार तुमने प्यार किया उसकी अंतेमा भिलाशा की तुम उपेक्षा नहीं कर सकते है उसने आईवन का हाथ पकड़ा और सेक्ड़ कुतुहल पूर नेत्रों के सामने उसे लिये हुए अर्थी के पास आया और ताबूत का उपरी तख्ता हटा कर हैलन का शांत मुखमंडल उसे दिखा दिया उस निस्पंद निश्चेष्ट निर्विकार छवी को मरत्युने एक देवी गर्मा सी परदान कर दी थी मानुस्वर्ग की सारी विभूतियां उसका स्वागत कर रही है आईवन की कुटे लांखों में एक दिव जोती सी चमक उठी और वो द्रशे सामने खिच किया जब उसने हैलन को प्रेम से अलिंगित किया था और अपने हिर्दय के सारी अनराग और उल्लास को पुश्पों में गूत कर उसके गले में डाला था उसे जान पड़ा ये सब कुछ जो उसके सामने हो रहा है सौपन है और एकाएक उसकी आँखे खुल गई है और वो उसी भाती हैलन को अपनी चाती से लगाए हुए है उस आत्मानंद के एक शण के लिए क्या वो फिर चौदै साल का कारावाद चेलने के लिए न तैयार हो जाएगा क्या अब भी उसके जीवन की सबसे सुख़त घड़िया वो ना थी जो हैलन के साथ गुजरी थी और क्या उन घड़ियों के अनपमानंद को वो इन चौदै सालों में भी भूल सका था उसने ताबूत के पास बैठकर शद्धा के कापते हुए कंट से प्राठ्थना की अपनी नीच्टा पर और जब ताबूत कबर में रख दिया गया तो वो वहां बैठकर ना जाने कब तक रोता रहा दूसरे दिन रोम नाफ जब फातिह पढ़ने आया तो देखा आईवन सिजदे में सिर जुकाई हुए है और उसकी आत्मा स्वर्ग को प्रेयान कर चुकी है अब ही आप सुन रहे थे मुन्शी प्रेयम चंद के लिखे कथा संग्र है मान सरुवर्दो की कहानी पैदी मेरी यानि समीर गोस्वामी की आवाज में